इंडिया का नमबर वन इंसिटुट कौन? इंसिटुट कौन! पिर भी खुस नहीं था वह और कहीं ना कहीं उसको लगना था कोई ना क्मी महशूस होती रहती थी उसको तो उसने सोचा कि युझा आ आप में सहर जाके रहोओ कि अब उसे लगना था कि?, गया तो जीवण ही मिल पाहरा है जो स़ट उसको सहर में मिल जाए अगर कोई पैसे की प्रॉब्लम में तो मुझे बता मैं तुझे पैसे दे दूँगा तो उसने बोला नहीं यार ऐसी कोई बात नहीं है मेरा घर बेचने का कारण यह है क्योंकि यहां पर गाउ में ना कोई पक्की जरक है रास्ते उबर खाबर हैं आपर चारो तरफ पूरा गाउ जंगलों से गिरा पड़ा है और हबाते चलती है तो पूरे पत्ते हो सारे रस्ते पे पहल जाते हैं तो तुम बताओ कि मैं सेहर क्यों ना जाओं जहर की भीबहार से दूर पहारियों के बीच हरियालू से भड़ा होगा ताजी हवायियों अपने सपनों का सुंदर मकान खटे देजा इस नीचे लिए नमबर पर कॉल करें तो वह खुस हो गया और उसको यह मकान खुरीदना था तो उसने कॉल किया और जब उसने उसे कॉ तो उसके वही दोस्त ने फोन उठाया जो उसका रियल इस्टेट का प्रोकर था और उसने बताया कि यह उसी का घर है जो वह बेचना चाता था और यह जब सुनकर उसको फील हुआ कि मैं इतना अच्छा घर छोड़के उस सहर की भीर भार में जा रहा हूं जहां पर मुझे सा अब आपको यह समझाना चाहता हूं कि हमें अपने जीवन से कितनी सिकायत होती है छोटी-छोटी से दुख हमें हमारे बड़े दुख लगते हैं और दूसरों की छोटी-छोटी खुसी भी हमें उनकी बड़ी इसी खुसी लगती है दोस्तों मेरे यह मानना है कि कोई भी ड कीज़े दिखें दुसायत आपको नहीं दिख रहे हैं और आपको फील हो कि आपका जीवन उनसे कहीं ज्यादा अच्छा है आसका ओए इसी वीडियो के साथ अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए कमेंट कीजिए रेकियो बर्म कीजिए वीडियो के इसब्सक्राइब कीजिए दूए रहे हैं ज्या आपको वीडियो